चोटू एक लास पानी लाना गुद मॉर्निंग दी कैसे वाब मैं ठीकू जुही तू कैसी है बढ़िया दी मैं कल भी घर आई थी मुझे चोटू से बता चला कि आप किटी पार्टी पर गर हुए थे अच्छी रही जी दी, यू लुकिंग सो अक्टिफ आई मीन, बच्चों के लिए टिफन पाक करना भाईया के लिए टिफन पाक करना सारा घर संभालना और अपनी सोचल लाइफ भी देखना इन सब के बावजुद भी आप अपने आपको इतना मींटिन कैसे कर लेते हो दी, ये क्या है ये ही तो है मेरी अक्टिवनेस का रास के वा ट्रिफल स्टेम सेल्स और ये ही नहीं, इसके परिनाम बट्टे ब्लेड प्रेशर, शूगर, गटिया और बट्टी उमर के लिए काफी लाइब दैक है और ये मैं ही नहीं, मेरे हस्बन भी इसका इस्तेमाल करते हैं और उनका बट्ट प्रेशर एक्टम कंट्रोल में वाउ दी, मैं भी इसे रेगुलर यूज करूंगी और अपने घर में सबको इसके बारे मताऊंगी क्या आप जानते हैं कि स्टेम सेल गरब नाल में पाये जाते हैं? स्विजेलेंड की जंगलों में 200 साल पुराने ग्रीन आपल मॉलिस्ट डुमेस्टिका के पेड है जिसकी आपल 3-4 महीने तक पेड से अलग होने के बाद भी ताजा रहते हैं शोद में यह पाया गया है कि इस आपल में वही स्टेम सेल है जो गरब में पल रहे पच्चे किनार में होते हैं केवा टिपल स्टेम सेल में इसी फलका निचोर मौझूद है केवा टिपल स्टेम सेल की मदद से कमजोर सेल यानी खोशिकों को ठीक किया जा सकता है, और उम्र बढ़ाने की प्रक्रिया को भी धीमा किया जा सकता है, इससे पोशन समबंदी अवज्चक्तों को पूरा करने के लिए ही डिजाइन किया गया है, इसमें शामील है मॉलस्ट रमेस्टिक का, सोलडूर वाइटिस, अकाइबेरिस, क्रानबेरी फ़लों का अर्ख, कॉर्डिसेप साइनसेज, जाइलोफाइलम को म्यून और विटिक्स अनरस कॉस्ट्रा उत्पाद के लाब त्वचा को स्वस्थ बनाता है और जूरियों का आनक कम करता है शुगर का स्थर सही रखता है, ब्लड प्रेशु को कंट्रोल करता है और दिल को स्वस्थ रखता है हडियों को मजबूत बनाता है और गठियों की रोगियों को भी राहत प्रधान करता है जिगर को कारेशिल बनाए रखता है हॉर्मोन संतुलन के लिए भी सहाइक है मैं तो आज से शुरू कर रही हूँ, आप कब कर रहे हूँ?